मित्रों, हम जीवन को प्रार्थनाओं से शुरू करें, हम अध्ययन को प्रार्थनाओं से शुरू करें, शुभ कार्यों को सदैव हम मंगलाचरण से शुरू करें। आ, ये हमारी परंपरा रही है और इसलिए मैं आपको सदैव ये कहता हूं कि जब कभी भी आप पढ़ने बैठे किसी न किसी सद्विचार से शुरुआत करें। आइए साथियों, और इन्हीं भावों के साथ एक बहुत अच्छे वाक्य के साथ मित्रों, जीवन में देखिए हम धीरे धीरे हर दिन हर दिन नया होता है, हर सवेरा नया होता है, हर पल नवीन होता है हमारे जीवन के लिए, सीखने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। तो आइए मैं एक बहुत शानदार वाक्य से आज के इस व्याख्यान को शुरुआत करता हूं। मित्रों, समस्त उपलब्धि का शुरुआती बिंदु है इच्छा। इस संसार में कहते हैं कि ब्रह्मा जी एक दिन अकेले बैठे बैठे परेशान हो गए और हमारे उपनिषदों में भी ये आता है कि एको हम बहुश्याम। ब्रह्मा ने ये सोचा, उसके मन में ये इच्छा हुई कि मैं एक हूं और अनेक हो जाऊं। ये जो इच्छा थी ब्रह्मा के हृदय की, ये समष्टि की इच्छा बनी और नानाविध सृष्टि की उत्पत्ति हुई। वैसे ही किसी भी कार्य को जब हम करते हैं तो शुरुआती बिंदु जो है वो क्या है? इच्छा। उसको करने की, उस कार्य को करने की जो बलवती इच्छा होती है, बलवान इच्छा गलत हो जाएगा, जो बलवती इच्छा होती है वही उस कार्य की नींव है। यह आपको ध्यान रखना है। और इसीलिए संस्कृत में कहा जाता है कि उद्योगिनम पुरुष सिंहम उपेति लक्ष्मी। कहते हैं कि जो उद्योगी पुरुष सिंह होता है वही लक्ष्मी अर्थात वैभव को, ऐश्वर्य को प्राप्त करता है। दैवेन देयम इति का पुरुषाः वदन्ति, जो भाग्य में होगा वही मिलेगा। ये तो कायर लोग बोलते हैं, का पुरुष बुरा है जो पुरुष कर्मधारी समास है। देवेन देयम इति का पुरुषाः वदंत वदन्ति यत्ने कृते यदि न सिद्ध्यति। कहते हैं कि यत्न करने पर भी, प्रयत्न करने पर भी यदि कार्य सिद्ध नहीं होता है तो को अत्र दोष। फिर से एक बार अपने आप को सोचिए, अपने आप को ताड़िए मत, रोकिए मत, अपने आप को ठोकिए मत कि यहां पर ये मेरा भाग्य ही ऐसा था। ये ध्यान रखना है। काम करने पर सफल नहीं हो रहा है तो जिम्मेदारी लेना सीखिएगा। मित्रों, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि किसी भी कार्य की जो समस्त उपलब्धियां जो है उसकी शुरुआत तो इच्छा से होती है। ये बात हमेशा याद रखें क्या कि जिस तरह कम आग है तो कम आग से कम गर्मी जलती है। मित्रों, जिस तरह से कम आग से कम गर्मी जलती है, आग यदि कम होगी तो कम जो है कम गर्मी मिलती है, यदि आग कम जल रही है तो गर्मी भी कम मिलेगी। उसी तरह इच्छा यदि कमजोर है तो हमारे हमें परिणाम भी हमेशा कमजोर ही मिलते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए इच्छा को मजबूत कीजिएगा। वह इच्छा जो आप संकल्प लेते हैं, हर दिन का संकल्प हमें पूर्ण करना है। हर दिन का, हर हर समय जो हम संकल्प लेते हैं, हमारा आत्मविश्वास ऐसे ही बढ़ता है। आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए कोई बाजार में कोई टेबलेट नहीं आती है मित्रों। अपने अपना संकल्प करें कि मुझे आज यह करना है, उसको करके सोइएगा और सोने से पहले फिर से अपना आत्म अवलोकन करें कि क्या मैं कर चुका हूं।